हेलो फ्रेंड्स केजी टेकनिकल माइंड यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज का वीडियो में हम C.A.T. TV में नया कीट जब इंस्टॉल करते हैं कोई भी नया कीट जैसे की चैनिज कीट अगर हम इस्टॉल करते हैं तो चैनर्स किट में इंस्ट्रोल करने के बाद हमको क्या सेटिंग करना पड़ता है और जिए We compensation करते हैं सबसे पहले जयसे कि आप जानते हैं कोई भी किट का सर्विस मेनू होता है तो सर्विस मेनू चैनिस कीट का हमको इंटर करना है तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा आई इस वीडियो में देखते हैं तो सबसे पहले हमको एक रिमोट होना चाहिए इस कीट का जो कीट हम इंस्टॉल किया है उसमें बैटरी डालें बैटरी डालने के बाद टीबी का पैनल का भी माइनस को आपको प्रेस करके रखना है और रिमोट का डिस्पेले बटन को आपको प्रेस करना है एक साथ यानि कि पैनल का भी माइनस प्लस रिमोट का डिस्पेले बटन को आपको एक साथ प्रेस करके कुछ समय तक रखना है तो आपका इस्कीन में कुछ इस तरह से Show करने लगेगा अच्छा करने लगे दोस्तों आपको फिर रिमोट से मरतभवा डिस्पले बटन को press करना है जैसे ही आप डिस्पले बटन को press करते हैं आपके सामने एक नया मेनू Open होगा जечат कि आप देख रहे हैं को इस तरह से ब्लेक औief बाइलेंस आर् सी जी सी और बी सी तो बलेक और वॉइट को एड़्ेट करने के लिए होता है और अर्सी विसी ये जो है CRT का जो तीन कैथोड होता है Blue, Green and Red तीनों कैथोड को एड़जस्ट करनी के लिए हम RC, RBC, RGC ओप्शन से एड़जस्ट करते हैं रिमोट का Volume, Minus और Plus बटन के साथ और इसमें ज्यादा कुछ setting नहीं करना पड़ता है दोस्तों, अब आते हैं फिर एक मरतबा रिमोट से डिस्प्ले बटन को दबाते हैं तो यह important होता है कोई भी CRT TV में यह setting बहुत ही ज़रूरी होता है तो फिर एक मरतबा जब हम डिस्प्ले बटन को दबाते हैं तो इस तरह का Menu खुल के मेरे सामने आएगा जैसे कहाँ आप देख रहे हैं एज-फिज, भी साइज, भी पोज, भी लाइन और भी एससी तो एज-फिज जो है यानि कि होरिजन्टल लिफ्ट राइट को एड़़स्ट करने के लिए इसको हम यूज करते हैं भी साइज भी हाटिकल का जो हाइट होता है इसारा उप्शन से हम रिमोट का भी प्लस और भी माइनस बटन के साथ प्लस माइनस करके एड़़स्ट करते हैं जब सारा कुछ एड़़स्ट हो जाए दोस्तों सेटिंग हो जाए उसके बाद फिर एक मरतबा जब हम डिस्प्ले बटन को दबाएंगे तो हम service menu से बाहर हो जाएंगे तो इस तरह से कोई भी Chinese kit का service menu में हम इंटर होते हैं इसी तरह से Chinese kit का service menu को हम open करते हैं I hope दोस्तो ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो please comment box में जाके comment जरूर करें और हो सकते इस channel को subscribe भी करें मिलते हैं next video में thank you